कि अब लोग हम उम्मीद करते हैं सभी स्वास्त होंगे खुस भी होंगे पड़ाई लिखाई भी करने होंगे तो आए आज तेरा में आज हम लुक्लिया के बारे में कि अधिने अधिनान का हमारे यूट्यूव चैनल स्वागत को स्विकार करें और वीडियो को पूरा देखें विछला लेक्षर भी देखें सर पर बूर्ड है आगे उसकी तयारी में जूट जाएं फांकी वाजी ना दे मोबाइल से क्या करते हैं कि अधर इसकी खूज किस ने किया रधर फोट ने किसने रधर फोट रधर फोट राते हैं किस भी में थोड़ी बहुत इधर उधर आजाती है ग्यारा बाराद की बाद है इतने इस भी मिन्हों ने खूज किया इन्हों ने बताया कि परमानु का क्यंद्र परमानु के तुल्णा में बहुत छोटा होता है टॉल्डर ओफ सिश्च देखें एडि ओल्डर ओफ साइज ओफ से नुकिलिएस की बात करें और इसकी बात करें इसकी अटम है और बटाया है इन्होंने 10 to the power minus 14 meter to 10 to the power minus 15 meter जागतर एक क्रामिनेशन में यह है यदि आपको पूछें कि अपार का order मना कोटी क्या है तो 10 के पार minus 15 इसके पीछे गुणान के वे कुछ भी हो सकता है कहीं कहीं को लिखा जाता है 4.15 गुणा 10 के पार minus 15 कहीं कहीं 41.41 गुणा 10 क के पार minus 15 तो order के बाद करते हैं जिसके बाद कर रहे हैं order कि मना कोटी तो इस कोटी के लोगते हैं यदि एक कामिनेशन में इसे आजाए 14 आजाए 14 आजाए 14 आजाए 15 में लगाए तो इससे दोनों एक साथ आता नहीं इस 15 को लोग करते हैं है फर मीटर 10 to the power minus 15 मीटर पराग करेंगे निकटकम पहुंच की दूरी निकालेंगा अलफा रे स्केट्रिंग नहीं रधरफोट एक्स्प्रिमेंट आप निश्चित अलफारे स्केट्रिंग आपको निश्चित देखेंगे एटरमस के अंतरव्याद करते हैं मोडर्न फिजिक्स जैसे आप देखेंगे अलफारे स्केटरिंग है कि द्वारा किया कितना इस्वी के पास है 1912 की बात है तब जाकर के एक कंदर के बारे में उन्हें पता लगाया तो यह यह यही प्रमानु है अपना माल लेते हैं यह केटम है तो यह इसका क्या है क्या है यह केटम तो यह इसका क्या है निकलिस यह प्रमानु तो यह कंदर जह आगे देखता है कंपोजिशन आप निकलियस कंपोजिशन आप निकलियस मने केंद्राकर का आवियां करता है कि क्या क्या हो सकता है इसके लिए दो है फोटे सिसाइग पहला आया प्रोट्रोन इलेक्ट्रोन है यह आया 1930 सिस भी में कितने इसबी में 1930 सिस भी में दूसरा है प्रोटोन प्रोटोन नियोट्रोन है यह आया कि आप्डर 1932 किसके पाद 1932 के उनुसार आप समझें करता है कि सब्सक्राइब प्रोटोन और एलेक्टोन प्रोपाहला नम्दर हैपोथेसिस देखर काप्लेटिंग देंगे प्रोटोन एलेक्टोन हैपोथेसिस हैपोथेसिस नहीं करता इस अवध्हारना के अनुशार नुकेलियस में प्रोटोन तथा एलेक्ट्रोन रहा करता प्रोटोन के खोज से पहले चाहिं अजब तक न्योट्रोन के खोज नहीं ही हैे यहां आवधारना न्यूट्रोन के होज से पहले का है जब तक यह नहीं थे तब यह आवधारना दी गई यह आवधारना कहता क्या है कि कुछ इलेक्ट्रोन केंद्र में तथा कुछ इलेक्ट्रोन और्बिट्स में चकड लगाते केंद्रक में इलेक्ट्रोन के संख्या परमानु संख्या जैड के बराबर तथा प्रोट्रोन के संख्या यह माइनस जैड के बराबर होता है यह हैपोथेसिस है किसके प्रोट्रोन इलेक्ट्रोन हैपोथेसिस अब इन हैपोथेसिस को क्या क्या कि बिवान सांटिस ने जैसे दीप्रोगली ने समर फिड में इत्यारी लोगों इसको यह उप्रोट्रोन स्थ नाचांत कौन सी कोसोटी कहां देखते हैं कि क्या यह वेवर मेकनीक को सटिस्पाइड करता है जब उस कोशोटी पर उतारा चाहां आवधारना ही गलत यह आवधारना चले नहिंए दर क fu息 अक इनके ड्रो बैक देखें लिए प्रोटोन इलेक्ट्रोन है प्रोटोन है प्रोटोन है इसकी अभून क्या नहीं उखाथा है निमनली खेतर कारण से इस सहाय को थेसिस प्रणा नोटों को रिजेक्ट कर दिया बैर क्या कर दिया प्रोटोन यहीं इलेक्ट्रोन निकलियस में होता है तो इसे रिवालूशन मनचकड के दोरान लगभाग 20 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट से 200 मेगा एलेक्ट्रोन वोल्ट तक साथ इनर्जी हीस में एक्ट्रोन में चाहीए जब कि वीटा डिके के दौरान को वीटा डिके के दौरान को नंए मेगा एलक्टोन गोल्ट से 3 मेगा एलक्टोन गोल्ट ही उर्जा उत्सर्जित होती है यह यह बात किस ने कही थे तो यह बात कही थे हीजेन हीजेन वर्ग एंड किस ने यह बात कही थे विजेन वर्ग एंड डी ब्रावलिय ने क्या हां कि यह होता है तो इसे रिवल्टुशन के दौरान लगबग 20 मेगा एलक्टोन वोल्ट से 200 मेगा एलक्टोन वोल्ट तक इनर्जी इमिट्स मना उत्सर्जित करना चाहिए जब कि बीटा डिके बीटा का इमिशन बीटा डिके के दौरान जब दो मेगा एलक्टोन से तीन मेगा एलक्टोन वोल्ट ही उर्जा उत्सर्जित है जब इसका मतलब है विजेन वर्ग ने बता दिया कि यह एलक्ट्रोन नुक्यलियस में नहीं नहीं आता है इनको दूसरा तो आए देखे पाला अंपर्ण नहीं होता है नुक्यलियस के अस्पाइं या एबलोकर जब दिया गया तो इलक्ट्रोन की नहीं हो सकता है इसे देखेगी नुकलियस का मेगनेटिक मोमेंट से बहुत कम होता है कि असपस्ट है कि येक्ट्रों नुकलियस में नहीं होता ने उसको आप लेजिए फटक से स्क्रीन शूट ले लेजिए दूसरा है फट्सेस को देखते हैं क्या है याद रखेंगे और यह नौट में लेखते हैं याद अग्धार्ना सर्वमान्य है डेखें यहां से पढ़ते हैं फटाक्स आपका लेजिए फटर फार फार तो काता है प्रोटन हीजेंवर के दुआरा 1932 में नियुट्राण के खोज के बाद दिया गया उनिज्ट्राण का फोज के रहा था जन्स चैडिव किने जो आपको एके पहली लेक्ट्र में प्रोटक् बादन दिया गया बात दिया गया इसके हुसाद परमानों के केंद्र में प्रोटोन तखा न्यूट्रोन रहता है न्यूट्रोन उदासी जब कि प्रोटोन धना विशित होता है यहां गुठेशिस बताया करता है कि प्रोटोन न्यूट्रोन से अंस्ता हलका होता है यहां पर करता है कि proton तका neutron एक ही पार्टिकिल के अलग अलग आवेस अवस्था मनें डिफरेंट चार्ज इस्टिल अलग अलग अवस्था है जैसे करवन का एक ग्रिफाइट भी रूप है करवन ने हुता है और उसका हिरा भी इक ओरूप है, एक रावादार है, एक बेरावादार है, एक बिदूथ के चालक है, ग्रिकवाइट के अपरूप्न, ग्रिकवाइट के लिएट के चालक, चालक कारश थी." तो इसमंडेस प्रोप्रार करता है कि एक अखें पार्टिकल के दों अलब अलग अलग है, आगे समस्ता है, चार्ध बस्षी में होता है और एक positively charge होता है , proton तरह न्यूटरोण को सम्मलेत रूप से इग वो proton और न्यूटरोण इसमें नीचे लिखावा यहां अथाना सव्वमान निया है मैं कंपूजीशन वाना है अब कौन सी हर्पोथैसिस सर्व मानने है तो आपको बताना है प्रोट्रोन न्यूट्रोन है जो है सर्व मानने है जो यह वाई जे नवरमी दिया आप 232 के बाद न्यूट कर लिया होगे इनको आम इरेज करेंगा अगला भेटिन ते तो अगला हेडिंग लागा तिजिए यहां जबने हैँ पूर्च की हमारे जुक लिए निकालते हैं क्या आता है एक घ्रत सतर्च है क्या तो आप में नभ के प्रों मैं बाटन डिखनेस देख लिए आया कहां से फ्रों रधरफोर्ट से एक्सपेरिमेंट अल्फारी का मुद्ध चेस्केट्टोइंग किया था तो यहां पर माल लेते हैं कि गोल्ड का जा है निकलियास है तो देखा कि एक रे धर से आया इसे चल गया नहीं एक रे धर स तो यह आपने देखा कि यूँ गया यूँ गया और यूँ आ गया तो यहां से जो यह दूरी है यहां से जो यह दूरी ना पी गई है इसको मान लेते हैं क्या है यह आरण हो है तो के अदर से अल्फारे के बीच की जो सबसे कम पहुंच की दूरी है कि मना अल्फारे कहां तक सीधार चाह सका तो इसके के केंदर से अलफारे की बीच की जो devrait ईसी को अंबलोक करते हैं निखटम पहुंच के तुरे अलफारे कहां तक संब क parse for नकर तक सुल यहां तक सिंच विल फिए कितना हो सकता है मैंनली किसके लिए आया है गोल्ड के लिए आया है तो देखते हैं यहां पर हुआ नहीं क्या क्या हुआ है वास्तव में क्या क्या हुआ है वास्तव में क्या क्या हुआ है तो पाहली नहीं यहां पर क्या लेंगें एजंप्शन तो पहला नमर लेते हैं वोग कि नि क्या करें निकटता पहुंचके दूरी क्या करते हैं अलफारे के द्वारा एक सो असे के से विच्छे पित्त होने से केंद्र तक की दूरी को दूरी को निकटता पहुंचके दूरी करते हैं अलफारे के द्वारा एक सोसी से विच्छे पित्त होने से जहां से होगया है यह इसलिए वाहां से पेंद्र तक की दूरी को क्या करते हैं , निकटता witnesses पहुंचके दूरी करते हैं हो सकता है वहां सा थोड़ी अट पटांग लगें पर फिलिंस आनी चाहिए आपको क्या अलखार यह जहां तक पहुंचा जहां तक पहुंच करगे यह जहां तक पहुंच करगें तक पहुंच करगें तक पहुंच करगें कि के अगला एक्सपेरिमेंट किसे आया कि के मना काइनेटिक इनर्जी ऑफ अलखा लिका होता है 5.5 मेगा यक्रों बोल्ट मेगा जानते हैं ना 10 to the power 6 10 to the power 6 इसी कम लूब क्या करते हैं मेगा करते हैं तो इसको यदि हम पूरा लिखें इलेक्रों बोल्ट में के वाल तो 5.5 गुना 10 के पहुंच के पावर 6 इलेक्रों बोल्ट इसी सबस्के पावर 6 के लिए हमने एक यूज कर लिया मेगा आई का समय में नॉट करें को अगे रिखें लिए देखें वाए अप्सपर अप पक्रचा की इनर्जी कितना निकला इतना निकला इसको जूल में रिकांफटकरे तो 5.5 गुना 10 के पार 6 बने मेगा आई एलेक्रों कर लिटेंगे इसको यहां से आ जाता आठाट तेरा उनीस सहों तेरा आजाएगा तो कौन चुलाब को नदसके पार आप माइनस चो जूर्छ और इसको कितना हो जाएगा आब छाइगा हमें सदा याद रखें पूछ सकता अलफा पार्टेकेल का कैनेटिक इनर्जी इसका हम लोग पूछ नहीं कर सकते हैं यह तो पहला नमर हो दूसरा नमर एजेक्शन के कहा कि अलफा पार्टेकेल यह यह कहिए तथा निकलियस को पॉइंट चार्ज के रूप में लिया गया है नहीं तो चार्ज और अलफा पार्टेकेल आप जानते हैं इनर्फा पार्टेकेल चार्ज करते हैं तो कितने चार्ज अपन नुकलियस का चार्ज और यह दोनों की क्या होगे और दोनों के वीच की दूरी कितनी है है और अलीकिल दूरी है इसको उखटा लेते हैं आवी कि लिखने में जिकली जाती यह जो भी निकलेगा किसके लिए आग वीकिले यह निकले अक जो फिर निकलेगा है कि यह पुल्ड बेंट है तो दूसरा एक्स इस चालिया तरहा है है मानले की मानले की अल्फा पार्टकील है कि केगी में अल्फा नुकिलियास अल्फा नुकिलियास इंट्रेक्शन के दॉरान इनर्जी लोस नहीं होता है यह तीन एजम्साल की मानले की अल्फा पार्टकील है कि के इए में अल्फा नुकिलियास इंट्रेक्शन के दॉरान इनर्जी लोस नहीं होता है जर यहां पर निलेस जर यहां पर निकलियस आया तो दूनों की बीच राएं कोई छती ने आके देखिए दूसरा ये तीस्रा निमीन निम्मर था चोथा नमर ले लेते हैं पोटेंशियल आप निटियास एट डिस्टेंस आर्माउट आर्माउट दूरी पर निटियास का मनें यहां से इस दूरी पर पोटेंशियल चुकिए इसको आप क्या मान लिया है है पॉइंट जाना है तो पड़ेंगे चीया स्थान पर क्या आजएगा जैटी अब स्थान पर क्या आज यहँ से यहां से यहां पर सब करेंगे और यहां से आगे बढ़ेंगे यह तो नुकेलियस का पोटेंशियल देखनें अब देखते हैं जड़ां पोटेंशियल इनर्जी ओव अलफा रे और पार्टिकल में कोई भेद नहीं है रे अट डिस्टेंश अट डिस्टेंश आर नॉट पर देखना है तो यहां पर देखें तो पी की बराबर क्या हो जाता है पोटेंशियल अगुना चार्ज देखिन अबर कटार अगुनी तो पोटेंशियल इनर्जी बनता है तो पोटेंशियल अगुना चार्ज यहां पर देखिया तो पी बराबर क्या हो जाना है तो पोटेंशियल कितना निकला है वहां को सुदूरी पर के जाड़ इबटर आर क्या हो जाएगा के जाट टू के जाट की स्कॉयर बटा है समिकरन का लीजे एक अब अगला नमर देखते हैं शट्का के आप अलफा पार्टिकल लिखते हैं एक वार रिवार वर कर रहे हैं और पार्टिकल में कोई वेद नहीं है तो क्या हो जाएगा 1 by 2 गेई बराबर 1 by 2 mv square मना क्या है m equal to mass of electron नहीं mass of alpha particle मना alpha particle का mass of alpha particle मना m alpha पराबर कितना unit पोर यूनित या पोर यूनित आपना है यूनित आप एची यूनित आप हैद्रोजन अलफा पाट्टिकिली और यहां पर एजंग्शन देखें तीसरा नमरेज के स्कों नहीं विटाएं के मान लैंक अव्फा पाट्टिकली के किनुके लिए से इंट्रेक्शन के तो राइन लॉस नहीं होता है चाहरो लॉस नहीं होता है उसको कहले जिस अमीकरन दो यहां पर आईए अ इक तथा दो से समिकरन एक तथा दो से पी बराबर के नो लास आफ अफ इनरजी गुर्जा के कोई छती नहीं हो ली तीसरा नमरी जम्मर्थाक लिखिए मांगलेगे लखा पटा के के कोई लास नहीं होती है कि यहां पर बनाय थे आवा आ यहां पर बनाये थे लिए लोगा ना तो जब में लोगा और इनर्जी जी रो अब कोई खती नेवी जतना कि ठाव पिसमें कनवर्ट हो गया है तो यहां पर क्या लिए सकते हैं 1 by 2 mv square परावर 2 kz e square बटर r0 तो r0 परावर क्या रखा लेंगे 2 kz e square बटर 1 by 2 mv square कि यह एक निकल लिया है जो निकट सम पहुंच के दूरी आरे लूट निकट सम पहुंच के दूरी फटाग से कर लिए तो इनको नोट कर लिया है अब इंको इरी इस दरते हैं यह तो नमर वाजिस्टेब बताएं आपको इसलिए ता कि मेहनद जाना नाव पढ़ रहे में इसको बुक में जब पोजो गया इतनी बड़ी कानी बणी है कि बासुलाइतरा जाओ इसको समिक्राण कितना ले घुया इं, समिक्राण कितना ले यह बदर क्यों हो गया, नो लॉस ऑफ इनर्जी इनर्जी में कोई छती नहीं छती होता तो काईटेक इनर्जी पोटेक्शन इनर्जी के बराबार नहीं होता के अब जराब एक यहां पर आपना लिख लें है कि लुटे करें जयात एसक्वाइब बटा वान रावाई टो एमडियाश्वाइब निखाल निकाल रहें पहले से कोप्चा अम रखें एक्स्प्रिमेंट लें के तो सब का वैल्यू लिख ने तो के बराबर क्या जांते हैं हम तो 9 उना 10 के पार 9, newton, meter square par, qon square, z क्या है, atomic number of gold, ये gold का ले लिया, इसलिए यहाँ पर यह माद पर रिखा गया, बरना और कहीं लग जाता है, तो gold का atomic number क्या होता है, 79, ये बराबर क्या है, चार्ज ओफ इलेक्ट्रों तो इसमें नुमरिकल भिल्यू लेते हैं तो 1.6 इंटू 10 दिफावर माइनस नाइटीन पूच्छा और 1.2 आइन वेस्पर डिरेक्ट पे लिखे ना के यॉव अलफा पार्टिकल निकाल करके रख ले हमाँ और कितना आठ दसंद आठ दसंद आठ नौट बराबर जो निकलने वाला है वो निकलेगा वो निकलेगा वो निकलेगा वो निकलेगा वो निकलेगा एक्ता चार दसंद एक तीन गुना दस के पार माइनस चोगता यहां पर एक चीज याद दिनाए माइनस चोगता इसी को लिखते हैं वो आर और करके आर नौट ब्रावार 41.3 गुना 10 के पार मैनस 15 किसी को क्या लिए आया है निकलियस ऑफ बोल्ड यह वैल्यू किसके लिए आया है निकलियस ऑफ बोल्ड यह वैल्यू किसके लिए और याद लिए जब प्रारवा में हम निकलियस लिखे थे रदरफोड के बारे में जब निकलियस के परिच्छा दिये थे चाहिए थे केंद्रा की कोटी 10 के पार मैनस 14 से 10 के पार मैनस 15 होता है यह कोटी बदलने वाला नहीं है पर यह गुनांक अलग-अलग-अलग-अलग- अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग-अलग अएक प्रमूला बना एं जो सभी एटम पर लग जाया तिंपको आप पड़ाक्शन बनाएं तो इरेज करते हैं और अगली एट निकलते हैं रेडियस रेडियस निकलते हैं तो निकलिया साथ रडियस को क्या मालने है अपान दो क्या मालने है यह पर कुछ एजंशन लिखते है नहीं बर एक्सपेरीमेट जिसे यह सब आया है नमर इक एक नमर दोधन बाखे नहीं और तीन पार्टिकल है कॉंसीडर्ड आज है एस्पेरिक काता है जितना भी सुक्ष्मकर्ण होता है उसको क्या माना जाता है एस्पेरिकल माना जाता है दूसरा नमर करता है भल्यूम आफ टीनी सॉलीडर इसपेर इसी को क्या कहेंगे निकलियस इज इस लिए यह कहानी है यह बड़ी लम्मा प्रक्ष्मकर्ण क्या है क्या है कि और टीनी पार्टिकल कंसेडर आज है इसके रिकर दूसरा रखाता है वल्यूम आफ निकलियस इज डिरेक्टली प्रोपोर्सनाल तू दे मास अगे एम बीयर मास नंबर आप यहीं बात को पकड़ना है दो बात है यह आई आए बात किससे बाय एक्सपेरिमेंट से कहता है अल्टीनी पार्टिकल माना जितने भी सुक्ष्मकर्ण अब यह एक्सपेरियस और यह एक्सपेरियस को प्रोपोर्सनाल किसका हो जाना है यहां से हम आर्ट्यूब को इधर रखें दर्ट्यू प्रोपोर्सनल करें एक गुणना हो जायगा यह उपर चल जायगा थ्री बत पट प्रेंट्वाइट यह क्या है कॉंस्ट्ट्ट तो आर्ट्यूब इस गुंस्ट्थेंट हुश मानले तहहां आर्ट्यूब ड्रिप्रोपोर्सनाल प्रोश्णाल को ये क्या आगे हैं हम बदलेंगे जमाना तो आर ट्रूप इक वल्टू मान लेता है यहां पर नॉट जो हैड्रोजेन इस्पक्ट्रम के लिए लिए तो आर पराबल क्या होगी है इसको जो बैसे करेंगे तो आर डिरेक्ट्री प्रोश्णल एक टूदी पावर वन वैं तो आर इकवल टू आर मॉट इंटू एक टूदी पावर वन वैं धित जहां आर नॉट इक वल्टू क्या है 1.1 इंटू 10 टूदी पावर माइनुस 15 मीटर मन है और करिये अर नॉट इक वल्टू एक टूदी ये सब्सक्रीमेंट से लिया गए तो आर ब्राबर क्या हो गया रेडियस फुर इचामपुल यहां पर लेले जाए रेडियस फुर्ट ए रेडियस फुर्ट इस फुर्ट इस जाट बरागर तेरा आई यहांकर देखते हैं नितना सब्सक्राइश फुर्ट इस का गया हो थे तरी तो इसका रेडियस यहां तो नितना सक्क्राइश फुर्टेशखते तरी अशाएं यहां से दिए उतना इसका रेडियस आजाता जैसे जैसे तरह मान बढ़ेगा वह से बने मास नमर बढ़ेगा वह से ब्रमानों की आकार भी बढ़ती जाएगी बस यह जाए अब इसके पार देख लेता है प्रक्शन प्रख लिए अज चलिए अगला एक लिए निकली आर बें लिए दिकलिया रहा है देन सीटी नुपले डेंसिटी को किसे दिखा लेका रो सी नें तो टेंसिटी बराबर कहा जाते हैं लिए गांस आप निकलियास बटैर अब व्मॉप नुक्लियास ने कि बायरी बाहरे से देखें हैं मॉस आफ नुक्लियास नुक्लियास नहीं होता कई पर्डॉन मॉलस नूट्रॉन यह सीकलों धर्डु मुठवल्टॉन librak गया करें में खरद हमें अरगे माना मास नूमबर प्र continent मोम प्रिकें मास नूमबर कास्विए आए मास आप प्रotzन एकुब तो मास अप जोपना माले तैके And M 1.67 10 10 10 10 iten मास अप्रोटोन इक्वल टू अप्रोटोन इक्वल टू एम मन लिये हैं तो इतना इतना तो अब देखिए मास अप्रोटोन क्लस नूटोन जिसकों क्या करते हैं से मासारा दिगेंगेंगें तो प्रॉट्वोर्ण प्लस न्यूट्रों ए अगना चट्टा आये यहां पर देखें नो बोलुम आप नीकलियस वहल्ग आप्स नूकलियस, और भी फॉरंत प्ड़ हैं यहीं पत्रत्रत्रत्रतर्न के अब आतैंगों किया मांत है। तो व एकवल टो प्वर एंट तो प्वाइंट यूटा आए यहां पर देख लिए ना रो इकवल टू यहां देखे लिए तो मास और निकलीएस तो मास आप निकला अब किया हो जाएगा बटर वाल्यूम आप वाल्यूम आप निकल तर्फटर निकला है और थ्री पाई आर नॉट इन्टू एसे यह देखे मर गया रोई कपल तो एम बटर एट फोर भाई थ्री आप आर नोट का वॉल्ट्ट्यू यह निकल गया अब इसको चल्कुलेट कर ल इस रहां चलिए प्रक्राइब दिखते हैं यह रोग क्या निकल करके अर्टा है जना शांने दिखा लेटा है क्या होता है तो चलिए रोग परेटल क्या हो जा रही है एंग का गली देखे कहा है एक दसंब्लब छॉगुना दस के पार मैनाश सत्ता एस केजी बठाए चार कामान 22 गुना आर कामान देखे 1.1 गुना 10 के पार माइनस 15 लिख ले था जी आइसका क्या हो जाएगा क्यू जब इन सब को सलू करोगे तो सल्यूशन आएगा 2.8 गुना 10 के पार 17 केजी अपर मीटर क्यू यहां पर नौट करेंगे लगभग सभी परमानों के केंद्रक निकिलियस का घनत्वर समान होता है इसलिए इसको याद रखें यह सभी परमानों की घनत्व हो जाएगे आप जाना है इनको आए हाथ समझ में नहीं आएं कोटी आप निकिलियार देंसिटी एक वर डूंदस के पार 17 के जी पार यह पावर सब्सक्राइब इसको कूटी करतें को और किसी खास परमानों का सब्सक्राण का नुकिलियर डिंसिटी है इसे परमानों का भीटेमस्टी इस परवानु का सब्सक्राण को नाट चलें इरेज करके छोटी सी रिलेशन बताएंगे योडी अटक्शन हो करें आगे देखता है एक तन रिलेशन बिट्वेन बिट्वेन एम यू मने अटोमिक मास यूनित एंड मेगा सबसे पाली है की एक एक मेगा एलेट्रोन बोल्ट भरावर होता है दस के पार हो इहां से है यह हैं और यहां से समझें मेगा अध्रेट्रों दीपावर सिख्स यह सब जाते हैं मेगा जीगा ठीड़ा एक जाओ तो यहां पर एक एलेक्ट्रों गुल्ड बरावर्ण जाते हैं एक दस्दाव वनादस के पार माइनस पुनीस जूल्या तो एक दसन लग जोलूण दस के इस पार । गुन्ना, दस के पार। एक दसन लग जोलूट गुना, मैंनस तेरा जूलूद यह सारी से पालइ मी निकाले थे। चलिए एक रिलेशन तो यहां पर आगें दूसरा रिलेशन लाते हैं एक बार किसमें एक एम यू बराबर हम लोगों क्या जानते हैं एक दसम्लाव छोग साथ गुना दस के पार माइनास 17 के जी यार एक एम यू बराबर एक एम यू बराबर देखें होंगे एक दसम्लाव छोग साथ गुना दस के पार माइनास 24 ग्राम जिस रोजे एम यू का परिमासा बताएं होंगे उससी रोजी बताएं आए चलते हैं अब देखिए यह एसाई में ले आएं किसमें आए एसाई में और यह भी किसमें है नहीं वज़ें लगाएं लिए ये इसाई है फ्रों तक भूल लें आएंस्टीन मास इनर्जी अभ्यानी आप यह बराबर मुर्दीर जांते हैं एक एंसी अश्वासिए अश्वाइर एंसी इंसी एसओ सिएवरवर एंसी एसवार एंसी एसक्वाइद एवराबर कि ऐङषां स कितना करए एक दसनल एक देटानर क्राफı हम्मा पर दसक्राफ शूंद स्नस्या आप मालिए कोलिए थी इन दसके पार तो यह इनर्जी है वराब्र तो एक दसामलब छोई स्कों गुणा कर लें दरा नौ सतर तेरे सट के तीन बांकी छे अन्न शाकर चोबान छोशाट के जीरो बांकी एक और नौ एक दस पॉइंट वान टू वान टू वॉगनेर दस दसामलब जीरो तेन गुना डस के पार-11 जूल ना जूल कि इसको अर्भ दरते हैं इप निवराबर इप दसामलब जीरो जीरो तीन गुना दस के पार-10 जूल इसको नहीं अब जाना देखे ए कि यी पर आवक निकला और एक मेगा एलेट्रोंग पराबर कितना है यहां पर क्या होना है यहां पर होना है यहां पर होना है तंटर दसम लाव यहां पर क्या हो जाएगा एक दसम्लाव पांच तीन अब इनको किसमें बदल रहा है इसमें बदल रहा है तो इदा से चाप लिए होगे यहां पर अंदरा दसम्लाव जीरो तीन और एक दसम्लाव पांच जेरो अब आईए इसको चाहिए आप एक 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 नियम से इस जूल को इस मेगा इलेक्ट्रोन बॉल्ट नहीं तो एक जूल बरावर तो एक मेगा इलेक्ट्रोन बॉल्ट बट है एक दसम्लाव 6 गुना 10 के पार मैनस 13 जूल इसलिए एक दसम्लाव पांच जीरो तीन गुना 10 के पार मैनस 10 जूल बरावर नहीं इसमें गुना कर देंगा तो एक मेगा इलेक्ट्रोन बॉल्ट बट है एक दसम्लाव 6 गुना 10 क से पार मैनस 10 क्लिया आईए जब इसको बरावर करते हैं इतना आ जाता है इसको जब से कटते हैं तो आता है नो सो एक इस दसमलब दू पांच मेगा इलेक्ट्रोन वोल्ट इसको लगभर बरावर हम लिखते हैं नो सो एक इस मेगा इलेक्ट्रोन वोल्ट इतना बरावर प्क्रियार? तो 1AM U बराबर कितना इनर्जी? 931 ma electrone volt इसको में डान लेते- यह से फिर लेते 1AM U बराबर कितना élepower volt? नज़ Ultra 31 इसका करन आएगा नहीं इन तहरे जिए हमे देख़ेगा mass defect mass defect से सीधा इनर्जी निकाल ले मास्ट डिफेक्ट से क्या निकाल ले में सिधा इनर्जी निकाल ले कब जब मास्ट डिफेक्ट EMU में जब मास्ट डिफेक्ट किसमें हो EMU में हो सीदह समस्ट इफेक्ट को में कनवर्ट कर सकते हैं में कनवर्ट कर सकते हैं यह में क्या अ कि यो की कभी कभी जाएं में यह क्या ऐसे दिर रुबा तो यहां पर एक amu बराबर कितना जूल एक दसमराफ पांच जरो तीन आसपास जाना है कोई जड़ों ने एक एकुरेट बैल्यू भी आया था है इतना जूल सीधा मास में इतना जूल में किलिया नौट कर लिजे तो इनको नौट कर लिए आप उमीद है आपको इलेक्षर समझ में आए होगे यदि समझ में ना आए तो आप हमें कॉमेंट करें क्या पढ़ान देते हैं पटर बगरगर की चले जाते हैं आप कुछ आता लिए यदि पढ़ियां याथ एक अच्छी सी कॉमेंट कर दें नहीं है की नहीं और यदि आप चैनल पर नएगोती चैनल को क्या कर लें सब्सक्राइब कर लें वीडियो को मित्रों में सेर कर दें और लाइक तो निश्यट करें यदि आपको पसंद आ जा तो कोई जबर दसती नहीं यदि खराब तो लगते हैं तो फिर आप्टिया करें, लेंग करेंगे, नहीं ना, धन्यवाद।